नमस्कार, आपका स्वागत है अर्चना हिडन रेसिपी में। तो आज चलिए साउथ इंडिया के सबसे फ़ेमस रेसिपी आपके साथ शेयर करती हूँ। ये चावल ले ली हूँ, ये चने की दाल और मेथी, इसको रात भर सोक करके फुला के देखिए इसका बारीक पेस्ट कर ली हूँ। कितना ही बारीक आपको पीस के तैयार करना है। जो घर में रेगुलर चावल खाते हैं उसी को मैं 500 ग्राम चावल ली हूँ और अब अभी इसमें एक चमचा चीनी डाल दी हूँ ताकि ये अच्छे से फॉर्मेंट हो। एक या दो घंटे के लिए आप छोड़ दें, ये अच्छे से फॉर्मेंट हो जाएगा। अगर आपके पास ज़्यादा समय है तो आप दो तीन चार घंटे के लिए भी छोड़ सकते हैं। मैं 500 ग्राम चावल के चावल ली हूँ और उसी में 200 ग्राम उड़द की दाल, 100 ग्राम चने की दाल और एक चमचा मेथी दाना रात भर सोख करके रख दी हूँ और बारीक पेस्ट बना ली हूँ। चलिए मैं कढ़ाई में सरसों का तेल डाली हूँ और इसी में बादाम दो चमचा बड़े चमचा से बादाम ली हूँ और उसी को भून के निकालती हूँ। ये साउथ इंडिया की सबसे मशहूर रेसिपी है, पूरे भारत के पूरे विश्व में ये रेसिपी को बहुत पसंद किया जाता है। ये इसका एक्सपीरियंस बहुत दिन का है मेरे, बहुत दिन से। देखिए इसके साथ में प्याज, ये राई, सरसों मैं तड़के में डाल दी हूँ, मैं फीलिंग बना रही हूँ। ये तड़क जाता है। इसी के साथ आप हरी मिर्च डाल दीजिए, अदरक डाल दीजिए। अच्छे से तड़क जाएगा तो उसके साथ ये करी पत्ता आपके पास फ्रेश हो तो फ्रेश डालिए, मेरे पास फ्रेश नहीं था। और इसी के साथ एक बड़ा प्याज कटा हुआ लंबे लंबे टुकड़ों में काट दी हूँ। अगर आप अर्चना हिडन रेसिपी से कनेक्ट कर पाते हैं तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर वीडियो पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, अगर आप रेगुलर हैं तो लाइक कीजिएगा। और एक इसी के साथ एक कटोरी मटर और हाफ बीट, आप जो भी सब्जियां डालें, पर मैं इतना ही सब्जी से बना रही हूँ। आप इसमें गाजर डालें, बीन्स डालें, शिमला मिर्च डालें, आप जो भी सब्ज़ी चाहें वो डाल सकते हैं, पर मैं ज़्यादा रेसिपी को हौच पौच नहीं की हूँ, इतना ही से बना के दिखाई हूँ आपको।
अच्छे से इसको भून लूँगी अच्छे से। और इसी के साथ एक चमचा अदरक लहसुन का पेस्ट और रेगुलर मसाला जो है, हल्दी, धनिया और लाल मिर्च, ताकि इसमें अच्छे से इसका जायका और अच्छे से उभर के आए। ये भुन जाएगा तो इसी के साथ मैं आलू डालूँगी। एकदम मेज़रमेंट आप अगर सही से लीजिएगा तो ना तो आपका ये डोसा सटेगा, ना फटेगा, ना कुछ। इसी के साथ बड़े साइज़ का दो टमाटर, फटेगा ना सटेगा। 500 ग्राम चावल 200 ग्राम उड़द का दाल और 100 ग्राम चने की दाल और एक चम्मच मेथी। डाल के फूलने के लिए छोड़ दीजिए। चना का दाल एकदम ज़रूर डालिए ताकि ये आपका तवा में सटेगा नहीं, आयरन के तवा पे सटेगा नहीं है। और डोसा आयरन के तवा पे ही अच्छा लगता है, क्रिस्पी बनेगा। और इसी के साथ ये आलू है, ये हाफ़ के जी आलू है, मैं थोड़ा सा डाल के अभी मिला दी हूँ। देखने से आपको लग रहा है कितना टेस्टी और चटाकेदार मसाला बन के तैयार हो रहा है। सच में ये बहुत अच्छा मसाला बन के तैयार हुआ था। मैं मसाला को अच्छे से भूनूँगी। अभी बड़े बड़े चंक्स से आलू के भूनने में आसान होगा, इसमें अच्छे से मसाला फिल हुआ है। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दी हूँ। अब भून जाएगी तो इसको अच्छे से मैसर से मैं कूट दूँगी। इसको अच्छे से चारों तरफ से मिला मिला के भूनें। इसी के साथ टेस्ट के अकॉर्डिंग अपना धनिया पत्ती डाल दें, इससे और भी फ्लेवर खिल के आता है। सीज़न है तो हर चीज़ डालें आप, खुल के डालें। आलू को लो टू मीडियम में ही भूंज रही हूँ। ये टमाटर के जूस से ही आलू गीला हो जाएगा तो मैं ऊपर से इसमें पानी नहीं डालूँगी। अगर आपका ड्राई लगता है तो आप पानी ज़रूर डालें ताकि इसका मसाला थोड़ा गीला ही रहता है। डोसा का मसाला लगाने में आसान होती है, पर मैं पानी नहीं डालूँगी, ऐसे ही ये थोड़ा सॉफ्ट और गीला गीला है। ज़्यादा गीला कर देने से ना डोसा सौगी हो जाती है, इसलिए मैं ज़्यादा पानी नहीं डालूँगी। ये टमाटर के रस से ही ये गीला हो चुका है।
बहुत अच्छा महक रहा है, बहुत ही अच्छी इसकी खुशबू आ रही है। और इसमें भुन गया है अभी, बादाम डाल दे ऊपर से। सारे प्रिपरेशन करके रखें, मात्र पाँच मिनट में, दस मिनट में आप पाँच लोगों को बैठा के एक साथ खिला सकते हैं। इतना फटफट बन के तैयार होगी आपका ये डोसा। बिल्कुल भी तवा में नहीं चिपकेगी, बिल्कुल भी नहीं चिपकेगी। अब इसी के साथ मैं सांभर बनाना सिखा दे रही हूँ, सांभर की रेसिपी भी शेयर कर दे रही हूँ साथ साथ में। तेल ले ली हुई एक कड़छी, तेल तड़कता है, इसमें सरसों और राई डाल दें। मेरे पास पीली राई है और मेही वाली काली राई थी तो दोनों मिला के मैं डाली हूँ। ये अच्छे से तड़क गया है। इसके साथ सूखी मिर्च डालें, सूखी मिर्च से अच्छा बनता है और कड़ी पत्ता और साथ में एक कटी हुई प्याज। ये बहुत इजी रेसिपी है, मैं बहुत इजी तरीके से आपको बता रही हूँ। इसमें बहुत ज़्यादा तामझाम करने की ज़रूरत नहीं, बहुत कम सब घर के ही बेसिक सामानों से ये बहुत अच्छे से बन के तैयार हो जाएगी। इसी के साथ अदरक लहसुन का एक चम्मच पेस्ट डाल दें, रेगुलर मसाला, हल्दी, धनिया और ये बाद में इसमें सांभर मसाला ऐड करूँगी। ये भून जाता है। इसी के साथ आधा बीट बचा ली थी, उस आधा बीट मैं इसमें डाल दूँगी। इसमें कलर बहुत अच्छा आता है तो आप ज़रूर डालें। एक टमाटर, आप इसमें और भी सब्जियाँ डाल सकते हैं, पर ज़्यादा सब्ज़ी डाल देने से बच्चे खाने में नखरा दिखाते हैं, इसलिए मैं ज़्यादा डाल के आपके साथ वीडियो शेयर नहीं की। उसी के साथ ये अरहर की दाल है, वीडियो वहाँ पे बंद हो गई थी। एक चम्मच नमक डाल दें टेस्ट के अकॉर्डिंग, और इसी में मैं सांभर मसाला भी डाल दी हूँ। अच्छे से इसको भून ले। अलग से उबालने की कोई ज़रूरत नहीं कि उबाल के बाद में इसमें डालेंगे। मैं चीनी डाल दी हूँ, आप चाहे तो गुड़ भी डाल सकते हैं। इसमें थोड़ा सा इमली जाता है तो थोड़ा सा मीठा रहने से इसका टेस्ट बैलेंस होता है, इसलिए आप ज़रूर से ज़रूर गुड़ डालें या चीनी डालें। एक चम्मच पानी डाल दी हूँ।
एकदम खट्टा हो गया।
अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है, ज़रा सा भी अर्चना हिडन रेसिपी से कनेक्ट कर पाते हैं तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करें और जो नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। इससे मोटिव हाई होता है, आपको देखने से बहुत आसान लगती है, पर वीडियो बनाने में बहुत एफर्ट लगती है, इसमें बहुत सारे रंग भरने होते हैं। देखिए, ये जो इसमें अब नमक डाली हूँ, उसमें नमक नमक मैं नहीं डाली थी, चीनी डाल के फर्मेंट होने के लिए छोड़ दी थी। जब बनाना हो उसी वक्त नमक डालें। मैं ज़्यादा देर फर्मेंट होने के लिए नहीं छोड़ी हूँ, एक घंटा। इसी के साथ आधा टीस्पून मीठा सोडा, क्योंकि ये बहुत कम है, तब भी इससे छः सात लोग आराम से खा लेंगे, इतना ही बैटर से। इसको देखिए आपके साथ ये कैसे उठेगा, ये फूल गया है। इसको अभी दो चार घंटा छोड़ देते तो ये वो और अच्छे से फूलता, पर मैं तुरंत बनाती हूँ। आप फॉर्मेट करके भी बनाए या बिना फॉर्मेट के आराम से बन जाती है। ये मेरा कम से कम पंद्रह साल का एक्सपीरियंस है इसको बनाने का, इसलिए मैं गारंटी के साथ कहती हूँ ये आराम से बनती है। मैं हमेशा ये आँख बंद करके भी बनाऊँगी तो ये बन जाएगी। ये मेरा सिग्नेचर डिश है, आराम से बनती है। मैं जो रेशियो बताई हूँ इस रेशियो को आप ज़रूर फॉलो करें। देखिए बहुत अच्छे से सांभर बन के तैयार हो गई है आपके सामने। देखिए कलर भी कितना सुंदर आया है, बहुत सुंदर कलर आया है। और इसी में मैं ये इमली का पानी है, इमली मैं छान के अलग से पानी कर ली हूँ, इसमें डाल के, ताकि इसमें टेस्ट सांभर बिना इमली का अच्छा नहीं लगता है, तो इमली ज़रूर डालें। नहीं तो आप ज़्यादा टमाटर का डालना चाहते हैं तो दो तीन टमाटर डालें। देखिए ये कास्ट आयरन का तवा, ये तवा लोहे की है, मैं लोहे की तवा पर है, नॉन स्टिक पे नहीं बता रही हूँ आपको। तवा को अच्छे से हीट करके साफ़ कर लें। तवा पहले से ऑयलिंग रहना चाहिए, एक पराठा वराठा पहले से बना ले तो इसमें कभी नहीं चिपकेगी। जो बिगिनर है उनके लिए मैं बता रही हूँ। देखिए कितना अच्छा सा, थोड़ा सा कितना स्ट्रेचेबल है, कितना बड़ा फैल के हो, हो जाता है। मैं घुमाते जा रही घुमाते जा रही, अभी और चाहूँ तो घुमा के, पर मैं इतना ही बड़ा बनाई हूँ। हमको बहुत बड़ा लग रहा था देखने से, तो इतना ही बड़ा मैं बनाई हूँ। इसमें ऑयल लगा दूँगी। इतना क्रंची क्रिस्पी, हाथ में लेते ही चकनाचूर हो जाता है, इतना अच्छा बन के तैयार होता है। आप आलू लगा के भी खाइए, पनीर के साथ भी खाइए, या सादा जिस तरह से भी खाइए अच्छा लगेगा। मैं सिर्फ इसको सांभर के साथ शेयर की हूँ, आप चाहे तो ये वाइट वाली चटनी आती है वो भी बना लें।
आलू फैला लिया अच्छा से। इसको अगर पाँच मिनट बाद भी खाएँगे तो ये क्रंची ही रहेगा। अगर आलू में पानी में थोड़ा डाल देती हूँ तो थोड़ा वो सौगी सी हो जाती है, इसलिए मैं नहीं डाली। इस पर प्याज का बारीक कतरा हो, वो छिड़क दी हूँ। बारीक प्याज जिसमें बहुत अच्छा, आप चाहे तो बटर भी लगा सकते हैं, बटर का टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। अपने आप देखिए, मैं विदाउट वीडियो स्किप करके दिखाई हूँ दोस्तों, ताकि आप अच्छे से समझ लें। ये फर्स्ट डोसा है तो थोड़ा सो लगेगा ही, थोड़ा पहला डोसा थोड़ा सबको परेशान करता है, पर ये आराम से निकल गया। देखिए देखिए कितना अच्छा लग रहा है, निकल गया। देखिए बहुत अच्छे से निकल गया है और आपके साथ हम तोड़ के दिखा रहे हैं कितना ये क्रंची है। अपने बच्चों को बना के दी हूँ। देखिए ये बहुत ज़्यादा चम्मच से देखिए डालते ही ये गथ गया। इतना शानदार है, टेस्टी, आप ज़रूर बनाएँ और ये घर पर बना बनाएँ, घर पे आजमाया हुआ आसान तरीका है। Thank you for watching.